tatara vamiro katha। तो इस chapter के जो राइटर हैं उनका नाम है लीलाधर मंडलोई। द्वीप का मतलब होता है आइलैंड। तो यह chapter अंडमान निकोबार द्वीप समूह के एक प्रचलित लोक कथा पर आधारित है, यानी कि एक बहुत ही फेमस स्टोरी पर आधारित है। अंडमान निकोबार दक्षिणी द्वीप लिटिल अंडमान है, जो कि पोर्ट ब्लेयर से लगभग 100 किलोमीटर दूर है। इसके बाद निकोबार द्वीप समूह का पहला प्रमुख द्वीप कार निकोबार है, जो कि लिटिल अंडमान से 96 किलोमीटर की दूरी पर है। पौराणिक जनश्रुति यानी कि पुराने लोगों का कहना है कि ये दोनों द्वीप पहले एक ही थे। इनके अलग होने के पीछे एक लोक कथा आज भी प्रचलित है। इनके अलग होने के पीछे एक बहुत ही फेमस स्टोरी आज भी फेमस है। जब दोनों द्वीप एक थे तब वहाँ एक सुंदर सा गांव था, जहाँ एक सुंदर और शक्तिशाली युवक यानी कि लड़का रहता था, जिसका नाम था टटारा। वह एक नेक और ईमानदार व्यक्ति था और हमेशा दूसरों की मदद किया करता था। निकोबारी यानी कि निकोबार आइलैंड के जो लोग हैं उनको निकोबारी कहते हैं। निकोबारी उसे बहुत ही पसंद करते थे। वो अपने गांव के लोगों के साथ सारे द्वीप की भी सेवा किया करता था। यानी कि वो जो युवक था टटारा, वो अपने गांव के लोगों के साथ साथ पूरे आइलैंड की भी सेवा किया करता था। वह हमेशा अपनी ट्रेडिशनल कपड़े में रहने के साथ अपनी कमर में एक लकड़ी की तलवार बांधे रहता था। वह कभी तलवार का इस्तेमाल तो नहीं करता था, लेकिन लोगों का मानना था कि उस तलवार में दैविक शक्ति है, यानी कि उस तलवार में देवताओं की दी हुई शक्ति है। एक शाम टटारा दिन भर की मेहनत के बाद समुद्र के किनारे टहलने निकल पड़ा। सूरज डूबने को था और समुद्र से ठंडी हवाएं आ रही थी। पक्षियां अपने घरों को वापस जा रही थी। टटारा सूरज की अंतिम किरणों को समुद्र में देख रहा था। तभी उसे कहीं पास से एक बहुत ही मधुर गीत गूंजता हुआ सुनाई दिया। वह सुध-बुध खोने लगा, यानी कि वो उस संगीत में डूबने लगा। लहरों की आवाज़ ने उसे जगाया। जिधर से गीत की आवाज़ आ रही थी वो उस ओर बढ़ा। उसकी नज़र एक युवती पर पड़ी, युवती यानी कि लड़की पर पड़ी, जो कि वह श्रृंगार गीत गा रही थी। अचानक एक समुद्री लहर उठी और उसने लड़की को भिगो दिया, जिसके हड़बड़ाहट में वो अपना गाना भूल गई। टटारा ने उसे बहुत ही विनम्रतापूर्वक उसके इतने मधुर गाने को छोड़ने के पीछे की वजह पूछी।
युवती यानी कि वो लड़की उसे देखकर चौंक गई और ऐसे प्रश्न पूछने का कारण पूछने लगी। तटारा उसे बार बार गाने को बोल रहा था। अंत में टटारा को अपनी भूल का एहसास हुआ और उसने उस लड़की से क्षमा मांगकर, माफ़ी मांगकर उसका नाम पूछा। उसने अपना नाम वामिरो बताया। तटारा ने उसे अपना नाम बताते हुए कल फिर से आने के लिए आग्रह किया, यानी कि रिक्वेस्ट किया। वामिरो जब अपने घर लपाटी पहुंची तो उसे भीतर से बेचैनी होने लगी। उसने टटारा के व्यक्तित्व में वह सारे गुण देखे, वो सारे चीज़ देखे जो वह अपने जीवन साथी के बारे में सोचती थी, परंतु उनका संबंध परंपरा के विरुद्ध था, यानी कि उनके गांव की जो परंपरा थी उसके खिलाफ था, इसलिए उसने टटारा को भूलना ही बेहतर समझा। किसी तरह दोनों की रात बीती। दूसरे दिन टटारा लपाटी के समुद्री चट्टान पर शाम को वामिरो की प्रतीक्षा करने लगा, यानी कि वो वामिरो का इंतज़ार करने लगा। सूरज ढलने को था कि तभी अचानक उसे नारियल के गुच्छों के पीछे से एक आकृति दिखाई दी जो कि वामिरो ही थी। अब दोनों रोज शाम को मिलते और एक दूसरे को एक टक निहारते खड़े रहते, यानी कि वो एक दूसरे को देखते रहते। लपाटी के कुछ युवकों ने यानी कि कुछ लड़कों ने उन दोनों के इस मूक प्रेम को भांप लिया, यानी कि उनको पता चल गया और यह बात हवा की तरह सबको मालूम हो गई। परंतु दोनों का विवाह संभव नहीं था क्योंकि दोनों अलग-अलग गांव से थे। सबने दोनों को समझाने की पूरी कोशिश की, किंतु दोनों अडिग रहे, यानी कि अपने फैसले पर कायम रहे और हर शाम मिलते रहे। कुछ समय बाद टटारा के गांव पासा में पशु पर्व का आयोजन था, जिसमें सभी गांव हिस्सा लिया करते। पर्व में पशुओं के प्रदर्शन के अतिरिक्त, यानी कि जानवरों के कुछ प्रदर्शन खेल के अतिरिक्त, जो वहाँ के युवक थे यानी कि लड़के थे, उनकी शक्ति की भी परीक्षा होती। साथ ही गीत संगीत और भोजन का भी आयोजन होता। शाम में सभी लोग पासा आने लगे और धीरे-धीरे अलग-अलग कार्यक्रम होने लगे, परंतु टटारा का मन इनमें ना होकर वामिरो को खोजने में व्यस्त था। तभी उसे नारियल के झुंड के पीछे वामिरो दिखाई दी। वह टटारा को देखते ही रोने लगी। टटारा भी बेचैन हो गया। रोने की आवाज़ सुनकर वामिरो की माँ वहाँ पहुँच गई और उसने टटारा को बुरा भला कहकर उसे अपमानित किया। गांव के लोग भी टटारा के विरोध में आवाज़ उठाने लगे।
यह तटारा के लिए असहनीय था। उसे परंपरा पर भी बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा था और अपनी असहायता पर भी। अचानक उसका हाथ तलवार की मूठ पर जा टिका और क्रोध में उसने अपनी तलवार निकालकर धरती में घोंप दिया और अपनी पूरी ताकत लगाकर खींचने लगा। जहाँ से लकीर खींची थी वहाँ से धरती में दरार आने लगी। द्वीप के दो टुकड़े हो चुके थे, एक तरफ तटारा था और दूसरी तरफ वामिरो। दूसरा द्वीप घसने लगा, यानी कि धीरे धीरे दूर जाने लगा। तटारा को जैसे होश आया, उसने दूसरे द्वीप पर कूद कर उसका सिरा पकड़ने की कोशिश की, परंतु वह सफल नहीं हो सका और नीचे की तरफ फिसलने लगा। दोनों के मुंह में एक दूसरे के लिए चीख निकल रही थी। टटारा लहूलुहान होकर वहीं पर पड़ा हुआ था। बाद में उसका क्या हुआ कोई नहीं जानता। इधर वामिरो पागल हो गई और उसने खाना पीना छोड़ दिया। लोगों ने तटारा को खोजने का बहुत कोशिश की, परंतु वह नहीं मिला। आज ना तो तटारा है और ना ही वामिरो, परंतु उनकी यह प्रेम कहानी घर घर सुनाई जाती है। इस घटना के बाद जो निकोबारी के लोग थे वो एक दूसरे के गांव में अपना विवाह करने लगे। तटारा की तलवार से कार निकोबार के जो दो टुकड़े हुए थे उसमें दूसरा टुकड़ा लिटिल अंडमान है।